HELLO FAMILY, ANGEL KI RASOI MEIN APKA SWAGAT HAI। आज बनाने जा रहे हैं हम चटपटे कटलेट्स। तो उसके लिए चाहिए हमें हाफ के जी आलू बॉयल किए हुए, carrot, capsicum, garlic, green chilli chop किए हुए और Corn starch लिया है। आप Corn starch की जगह bread का भी यूज़ कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक लिया है, Red chili powder लिया है एक स्पून, ये तीखी वाली Red chili powder है। साथ में ही लेंगे हम एक पाउच Meggie masala और इसको कलर देने के लिए आज हम थोड़ा सा कलर का इस्तेमाल करेंगे। हरा कलर मैं ले रही हूँ, Kastoori methi ले रही हूँ। इसमें Kastoori methi और Meggie masala डालने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो देखिए बर्तन में मैंने आलू डाल दिए हैं, तो आलू को मैश करेंगे। तो चलिए पहले मसाले डालते हैं, बाद में ही हम अच्छे से हाथों से ही मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले हम वेजिटेबल्स डालेंगे। वेजिटेबल्स मैंने आपको दिखाई, आप चाहे तो इसमें पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। तो देखिए अब डाल देंगे हम सबसे पहले Meggie masala, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, साथ में ही हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, Kastoori methi। अगर आप जीरा पाउडर पसंद करते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं, या साबुत जीरा भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अब मैंने डाल दिया Corn starch। तो अब सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, पूरा मसाला जैसे मिक्स हो जाए। तो दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो धन्यवाद, नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो देखिए हमारा आलू का ये डो लग चुका है। अब हम थोड़ा सा Oil लेंगे, हथेलियों पे ग्रीस करेंगे Oil को कि जैसे हमें कोई भी शेप बनाने में दिक्कत ना हो। थोड़ा सा एकदम Oil लेना है और आटे को भी हम थोड़ा लगा देंगे। और मैं सिलेंडर शेप में बना रही हूँ, आप राउंड में भी बना सकते हैं। ये टी टाइम से नेक्स्ट में या घर पे मेहमान आ गए तो हम सोचते रहते हैं क्या बना है स्पेशल, ये सबसे बढ़िया ऑप्शन है। हाफ के जी आलू में मेरे सत्रह से अठारह पीस बन के रेडी हो चुके हैं। तो देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। अब इस पे करेंगे हम सूजी की कोटिंग। तो सूजी ली है, सूजी मोटी हो पतली हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो आपके घर में अवेलेबल है वही आप यूज़ कर सकते हैं। तो बस इनको अच्छे से हम रोल करेंगे सूजी में। तो ये देखिए पूरी सूजी इस पे अच्छे से लग चुकी है और आप नहीं तो आप सेवइयों का चूड़ा भी करके लगा सकते हैं। तो ऐसे ही करते मैं सब पे सूजी की कोटिंग चढ़ा दूँगी। बाद में इसको हम फ्राई करेंगे। और हाँ, एक बात ये, आप इनको हफ्ता से पंद्रह दिन यूज़ भी कर सकते हैं। अगर आप बना के फ्रिज में रख देंगे तो आपको जब भी भी चाहिए या जब मन करे आप बस फ्रिज से निकाल के डीप फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने Oil गरम करने रख दिया था। बस अभी इनको फ्राई करेंगे क्रिस्प होने तक। जैसे ये लेडीज़ किटी पार्टी करती है तो उनमें भी बेस्ट ऑप्शन है और ये जल्दी भी बन जाते हैं। सबसे बढ़िया बात तो ये है, मार्केट जाने के लिए हमें दिक्कत नहीं उठानी पड़ेगी। घर में ही सामान अवेलेबल से इतनी बढ़िया रेसिपी बन सकती है। आंच मैंने मीडियम ही रखी है, तेज़ आंच नहीं रखी है, नहीं तो ये बाहर से एकदम काले हो जाएंगे एकदम। तो देखिए, गोल्डन होने तक मैंने इनको फ्राई किया और ये दो तीन ही डाले आप अपने हिसाब से, नहीं तो फ्राई जब भी आप इनको पलटेंगे तो दिक्कत होएगी, टूट जाएंगे। तो देखिए, हमारी प्लेटिंग रेडी है। साथ में मेयोनीज है, चटनी है, शेजवान चटनी है। आप अपनी मनचाही चटनी से इनको एंजॉय कर सकते हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना ही बढ़िया लग रहे हैं। दोस्तों, रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में बताइएगा आपको कैसे लगे रेसिपी। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ।
Thank you for watching.